में अपने स्वर्गदूतों को आज्ञा देगा और वह तुझे अपने हाथों हाथ उठा लेंगे, कहीं ऐसा ना हो कि तेरे पैरों में पत्थर से ठेस लगे। यीशु ने उससे कहा, ये भी लिखा है, तू प्रभु अपने परमेश्वर की परीक्षा ना कर। फिर शैतान उसे एक बहुत ऊंचे पर्वत पे ले गया और संसार के सारे राज्य और वैभव को दिखाकर उससे कहा, यदि तू गिरकर मुझे दंडवत करे तो मैं ये सब कुछ तुझे दे दूंगा। तब यीशु ने उससे कहा, हे शैतान दूर हट, क्योंकि लिखा है, तू प्रभु अपने परमेश्वर को दंडवत कर और केवल उसी की सेवा कर। तब शैतान ने उसे छोड़ दिया और छोड़कर चला गया, और देखो स्वर्गदूत आकर उसकी सेवा टहल करने लगे। ये प्रभु यीशु के जीवन की एक सत्य घटना है। जब यीशु मसीह तीस साल के हुए, उन्होंने बपतिस्मा लिया। बपतिस्मा इसलिए नहीं लिया क्योंकि हमारी तरह वो पापी थे। तो हम जब अपने पापों को मानते हैं तो क्या करते हैं? यीशु मसीह को ग्रहण करते हैं और बाद में क्या करते हैं? आज्ञा मानकर बपतिस्मा लेते हैं। तो यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के हाथों। तो क्या यीशु मसीह पापी था इसलिए बपतिस्मा लिया? क्योंकि बपतिस्मा तो पाप स्वीकार करने पे होता है। तो फिर यीशु मसीह पापी थे, फिर बपतिस्मा क्यों लिया? यीशु मसीह ने बपतिस्मा इसलिए लिया क्योंकि प्रभु यीशु मसीह मानव जाति के पाप के साथ अपने आप को एक कर रहे थे, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह मानव जाति के स्थान पर, मनुष्य के स्थान पर, पापी मनुष्य के स्थान पर अपनी जान देने वाले थे। तो पहले मनुष्य के पाप के साथ उन्होंने अपने आप को आइडेंटिफाई किया, अपने आप को जोड़ा, मनुष्य के स्थान पे रखा। मनुष्य पापी है, यीशु मसीह पापी नहीं है, लेकिन यीशु ने मनुष्य जो करने वाला था, मनुष्य के पाप के साथ, मानव जाति के पाप के साथ अपने आप को जोड़ा, एक किया, इसलिए क्योंकि प्रभु यीशु मसीह हमारे स्थान पर अपनी जान देने वाले थे, इसलिए प्रभु यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया। तो यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया और सब धार्मिकता को पूरा किया, क्योंकि यूहन्ना ने कहा प्रभु आप मेरे हाथों से बपतिस्मा लेंगे, ये कैसे हो सकता है? तो तो यीशु मसीह ने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के देने वाले के हाथों बपतिस्मा लिया। और उसके बाद प्रभु यीशु मसीह, यहाँ पे लिखा है कि बपतिस्मे के बाद यीशु मसीह की परीक्षा हुई। यीशु मसीह चालीस दिन और चालीस रात तक यीशु मसीह ने उपवास किया और यीशु मसीह ने प्रार्थना की, परमेश्वर के साथ जुड़ा रहा, पवित्र आत्मा के सामर्थ्य में बढ़ता गया, लेकिन बाद में यीशु मसीह की परीक्षा ली गई। और तीन अलग-अलग तरीकों से यीशु मसीह की परीक्षा को आ, हम इसमें देखते हैं। पूरी तरीके से इसकी हम पूरी डिटेल में जांच नहीं करेंगे, लेकिन मैं जो करना चाहता हूं इस छोटे खंड से वो ये है कि किस प्रकार हमारी भी परीक्षा ली जाती है। मसीही जीवन में हमारी भी परीक्षा होगी।
हम भी परखे जाएँगे। हम यीशु मसीह को ग्रहण कर लिया है, फिर प्रभु के रास्ते पर चलना शुरू कर दिया है, लेकिन हम प्रभु के रास्ते में यदि हम सचमुच आगे बढ़ना चाहते हैं तेज गति के साथ और बहुत सारा फल लेके आना चाहते हैं, फल लेके आने का मतलब अगर हम सचमुच प्रभु के लिए कुछ करना चाहते हैं, अगर हम सचमुच परमेश्वर की सेवा करना चाहते हैं, अगर हम परमेश्वर के आनंद में और आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर हम अगर हम प्रभु यीशु मसीह की महिमा के लिए अपना जीवन कुर्बान कर देना चाहते हैं, अगर हम सचमुच परमेश्वर के आनंद में और पवित्र आत्मा की भरपूरी में, अगर हम स्वर्गीय जो आत्मिक बातें हैं, अगर हम आत्मिक बातों के बोझ में और आत्मिक बातों के आनंद में यदि हम बढ़ना चाहते हैं, तो हमें सचमुच में हमें अपने जीवन में तीन परीक्षाएँ, यही तीन परीक्षाएँ हमारे जीवन में भी होंगी। यहां पे लिखा है कि आत्मा यीशु मसीह को जंगल में ले गया, पवित्र पवित्र आत्मा यीशु मसीह को जंगल में ले गया ताकि उसकी परीक्षा हो। पर हम बोलते हैं कि शैतान हमें परीक्षा में डालता है। यह सत्य है कि शैतान हमारे पीछे पड़ा हुआ है, यह सत्य है। जो संसार के अंदर शैतान का दुश्मन कौन है? संसार के अंदर शैतान के दुश्मन कौन है? शैतान परमेश्वर के राज्य का दुश्मन है। शैतान परमेश्वर के राज्य के लोगों का दुश्मन है। शैतान परमेश्वर के इरादों का दुश्मन है। शैतान को पता है कि जब वो स्वर्ग से अब निकाल दिया गया है, अब कभी भी उसका रास्ता वापस यू टर्न शैतान के लिए नहीं बना। शैतान हमेशा हमेशा के लिए स्वर्ग से निकाल दिया गया है और इसलिए अब वो परमेश्वर का विरोधी है और हर विश्वासी को परमेश्वर से, परमेश्वर के नजदीक जाने से वो रोकता है और अलग-अलग तरीकों से मसीही लोगों को मसीह से दूर करना उसका काम है। मैं आज सुबह इसी चर्च में, इंग्लिश चर्च में प्रचार कर रहा था, तो मैंने वहां पे बांटा कि हमारे सत्संग में 230 लोगों का बपतिस्मा हो गया है इतने सालों में, लेकिन उसमें से कम से कम 30-35 लोग ऐसे हैं जो आज प्रभु में नहीं चल रहे हैं। क्यों, क्या हुआ? आ गए शैतान की चपेट में। या तो उन्होंने परमेश्वर को गलत नजरिए से समझा, वो जब प्रभु में जब आए थे तो शुरू में ही गलत विचार लेकर के आए होंगे कि शायद प्रभु के पास जाएँगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। एक तो मुझे महिला अच्छे से याद है जो मुझे बाद में समझ में आया कि शायद ये आई ही इसलिए थी क्योंकि इसको ये लग रहा था कि उसके कर्जों से निकलने के लिए चर्च में उसको पैसा मिलेगा। काफी देर बाद मुझे समझ में आया। और ये बात तो आप जानते ही हैं कि सब लोग बोलते हैं कि आप लोगों को पैसे मिलते हैं। सुनते हैं आप? सुना है ना, लोग बोलते तो है ना इस बात को कि आपको पैसे मिले हैं। अगर पैसे मिलते तो आप में से कितने लोग, अगर, अगर मैं आपसे पूछूँ तो आप अपना हाथ उठा लोगे कि भैया हमारा तो यहाँ यहाँ कर्जा है। किसी को पैसे मिले यहाँ पर?
बल्कि आपको हर बार देने पड़ते हैं ना हर संडे। जब कोई आपसे बोले भी तू, तूने अपना धर्म बदल लिया और तूने पैसे खाए हैं, तुझे पैसे मिले, तो आप क्या बोलोगे? भैया हमको पैसे मिलते नहीं, हमको पैसे देने पड़ते हैं। ये अच्छा जवाब है देने के लिए। लेकिन कुछ लोग शायद ये गलत सोच कर आए थे, चर्च में आएँगे तो शायद पैसा मिलेगा, क्योंकि सुनते तो यही हैं, तो क्या पता मिल जाए तो थोड़ा बहुत फायदा हो जाएगा। पैसे तो मिले नहीं, उल्टा यहाँ तो मांगे जाते हैं। प्रभु के, प्रभु के राज्य में देना पड़ता है ना, ऐसा नहीं कि हमें बोझ, बोझित होकर के देना है, कुड़कुड़ा के देना है, हम अपनी खुशी से हम देते हैं, लेकिन देते तो है ना। तो कुछ लोग तो ये गलत विचार लेके आए होंगे। कुछ लोगों को लगता है कि प्रभु के पास आएँगे तो मेरा काम चल पड़ेगा, या मेरा, मेरा जैसे मैंने कहा मेरा कर्जा खत्म हो जाएगा, या मेरे जीवन से बीमारी निकल जाएगी, मेरे घर में सुख शांति ही होगी और मेरे, मेरे जीवन में कभी कोई, कोई मुश्किल नहीं आएगी, शायद ये सोच कर आए थे। कुछ, कुछ लोग केवल दुष्ट आत्मा निकल-, निकलवाने के लिए आते हैं, आए और दुष्ट आत्मा निकल गई और फिर वापस प्रभु के पास लौट कर नहीं आए। तो बहुत बार जैसे मैंने कहा, शैतान परमेश्वर के लोगों का, परमेश्वर के इरादों का, परमेश्वर के राज्य का और परमेश्वर का विरोधी है, और शैतान के, शैतान हम पर वार करता है और लोग उसके वार की चपेट में आ जाते हैं। वो तो होता है एक प्रकार का, एक प्रकार की परीक्षा जो शैतान लेता है, लेकिन सुनो ध्यान से, परमेश्वर भी परीक्षा लेता है। शैतान परीक्षा लेता है हटाने के लिए, परमेश्वर परीक्षा लेता है आगे बढ़ाने के लिए। जब परमेश्वर हमारी परीक्षा लेता है, जब परमेश्वर हमें परखता है, हमारे विश्वास को परखता है, हमारे विश्वास की सच्चाई को, हमारे विश्वास की, हमारा विश्वास कितना सच्चा है, किस पर है हमारा विश्वास, या प्रभु हमारी प्राथमिकता, प्रभु हमारी प्रायोरिटी है कि नहीं, प्रभु हमारे लिए हमारी जिंदगी में नंबर वन है कि नहीं, ये चेक करने के लिए आपको परीक्षा में डालता है। शैतान भी परीक्षा लेता है, परमेश्वर भी परीक्षा लेता है। शैतान परीक्षा लेता है हटाने के लिए, परमेश्वर परीक्षा लेता है हमें जांच कर और हमें जांचने के बाद ऊपर उठाने के लिए और आगे बढ़ाने के लिए वो हमारी परीक्षा लेता है। यीशु मसीह की परीक्षा आत्मा उसको लेकर के गया और यीशु मसीह की परीक्षा हुई। उसी प्रकार हमारे जीवन में शैतान तो आपकी परीक्षा रोज लेता है, पर आज मैं आपको बात कर रहा हूं कि परमेश्वर आपकी परीक्षा किन तीन चीजों में लेगा। पर एक बात को जान लो, God wants you to keep him as number one in your life. परमेश्वर चाहता है कि आप परमेश्वर को सबसे ऊँचा स्थान अपनी जिंदगी में दे दें।
और ये बात सुनते सुनते तो बड़े साल हो गए, हम सुनते आ रहे हैं इस बात को, लेकिन यही या, इसी बात को हमें बार बार अपने आप को याद दिलाना है कि मुझे संसार और संसार की चीजों के पीछे नहीं भागना है, मुझे परमेश्वर के पीछे भागना है। अगर मैं चाहता हूं कि मैं परमेश्वर की गहराइयों में चला जाऊं, अगर मैं चाहता हूं कि परमेश्वर मुझे और इस्तेमाल करे, अगर मैं चाहता हूं कि परमेश्वर का आनंद, परमेश्वर की खुशी और आत्मिक भरपूरी और परमेश्वर के राज्य में मैं इस्तेमाल किया जाऊं, मैं परमेश्वर का सेवक और दास बनकर इस दुनिया में जीऊं, यदि मैं चाहता हूं तो सुन लो ध्यान से, बिना परीक्षा के नहीं होगा। परमेश्वर आपके दिल को जांचेगा। परमेश्वर आपके दिल की अफेक्शंस, आपके दिल का प्रेम प्यार कहाँ है, किसके ऊपर है, किसके पीछे है, इस चीज को जरूर चेक करेगा। और जब वो, जब तक वो आपको टेस्ट नहीं करेगा तब तक वो आपको उपयोग में नहीं लेगा। यहां पर हम तीन इस, इस कहानी से, ये जो सत्य घटना है प्रभु यीशु के जीवन से, यहां से मैं परमेश्वर आपके जीवन में कौन-कौन से क्षेत्रों में आपकी परीक्षा लेगा, केवल मैं उसकी बात करूंगा आज। और सबसे पहली परीक्षा जो हम देखते हैं वो है भोजन। भोजन। यीशु मसीह उपवास करने गया, राइट? कब तक, कितने दिन तक उपवास किया? चालीस दिन तक। और बाद में क्या लिखा? यीशु मसीह को भूख लगी। ओ परमेश्वर है, हम बोलते हैं ना यीशु मसीह परमेश्वर है, तो फिर परमेश्वर को भी भूख लगी, इसका मतलब यीशु मसीह सीमित है। वो तो फिर आम इंसान हुआ अगर उसको भूख लगी, ऐसा कैसा परमेश्वर जिसको भूख लगी है? इससे हम इस कहानी से क्या सीखते हैं? यीशु मसीह जब इस दुनिया में था, पूरी तरह से परमेश्वर और पूरी तरह से मनुष्य। इस बात को याद रखना है। यीशु मसीह जब इस दुनिया में था तो क्या था? पूरी तरह से परमेश्वर और पूरी तरह से मनुष्य। जब उसे भूख लग रही है तो वो परमेश्वर वाले कैरेक्टर को भूख लग रही है या मनुष्य, मनुष्य वाले? मनुष्य वाले। सबसे पहली बात तुम ये हम जानते हैं, जब हमें भूख लगती है तो परमेश्वर को पता है कि वो कैसा होता है। और शारीरिक भूख मिटाने के लिए हमें क्या चाहिए? रोटी चाहिए, खाना चाहिए। लेकिन यहीं पर हमारी परीक्षा भी होती है। शैतान यीशु मसीह के पास आया और इसी बात को लेकर के सबसे पहली उसकी परीक्षा ली। ली कि नहीं ली? लिखा यीशु मसीह को भूख लगी तो बाद में शैतान, शैतान ने क्या बोला? पत्थरों को बोल की रोटियां बन जाएं। तो प्रभु ने क्या बोला? मनुष्य केवल रोटी से जीवित नहीं रहता, लेकिन हर एक उस वचन से जीवित रहता है जो परमेश्वर के मुंह से निकलता है। बहुत से लोग हैं जो वो ज्यादा खाने से मर जाते हैं, है कि नहीं है? बहुत से लोग ज्यादा खाने से मर जाते हैं। तो एक तो हमारे जी, हमारा शारीरिक जीवन, हमारा धरती पर सांसें लेना, हमारा धरती पर जीवित रहना, ये भी रोटी से नहीं चलता। किस चलता है? परमेश्वर जब तक चाहेगा हम जीवित रहेंगे और हम खाएंगे पिएंगे। हमारा शारीरिक जीवन परमेश्वर चलाता है, और हमारा, और हमारी आत्माओं का नया हो जाना, हमारा, हमा-, हमारे परमेश्वर के पुत्र और पुत्री बन जाना, हमारा आत्मिक जन्म जो होता है वो भी परमेश्वर के वचन से होता है। पूरी तरह से हम परमेश्वर के वचनों के, वचनों के ऊपर हम लोग डिपेंडेंट हैं। लेकिन जो हमारी पहली परीक-, परीक्षा होती है, आप देख सकते हैं, हमारी जो पहली परीक्षा होगी, आपकी और मेरी जो पहली परीक्षा होगी, वो रोटी को लेकर को, रोटी को लेकर के होगी, फूड को लेकर के होगी। मतलब हम अपने कामकाज में इतना व्यस्त हो जाएँगे, हम अपने घर का राशन पानी चलाने में इतना व्यस्त हो जाएँगे कि हमने इन चीजों को परमेश्वर से पहले रख दिया। और जब अगर आपने अपने रोजी रोटी को, अगर आपने अपने पेट पालने को, अगर आपने अपने बच्चों को खाना खिलाने को यदि आपने परमेश्वर से भी ज्यादा जरूरी समझ लिया, तो हम अपनी पहली परीक्षा में क्या हो गए हैं? फेल हो गए हैं। कितने लोग हैं जो <clears throat> अपने रोजी रोटी कमाने में इतने व्यस्त हैं कि वो परमेश्वर के लिए समय नहीं निकालते हैं। और मैं अच्छे से जानता हूं, मैं ऑफ कोर्स किसी का नाम तो नहीं लूंगा, बट मैं हमारे इसी चर्च के लोगों को जानता हूं जो रोजी रोटी कमाने के लिए जो चर्च में नहीं आते हैं, जो उनके लिए संभव है, पॉसिबल है उनके लिए कि वो दो घंटे अपने काम को इधर-उधर कर लें और चर्च में आ जाएं, लेकिन नहीं आते हैं क्योंकि उनके लिए रोजी रोटी कमाना ज्यादा जरूरी है। परमेश्वर, परमेश्वर चाहता है कि हम काम करें, लेकिन परमेश्वर नहीं, ये नहीं चाहता कि हम अपने काम काज को परमेश्वर के भी ऊपर रख दें। केवल हम अपने रोजी रोटी को कमाने में जब व्यस्त हो जाते हैं और परमेश्वर को उसके बाद रखते हैं, तो हम अपनी पहली परीक्षा में क्या हो गए हैं? फेल हो गए हैं। यीशु मसीह की परीक्षा ली गई, क्या वो रोटियों के लिए इतना तड़प जाएगा? और यीशु मसीह के पास सामर्थ तो थी, यीशु मसीह रोटियों, पत्थरों को रोटियों में बदल सकता था। शैतान की आज्ञा में आ, शैतान के चैलेंज का, चैलेंज के सामने वो गिर जाता, ये, ये संभव था यीशु मसीह के लिए। पर यीशु मसीह को रोटी से भी बढ़कर क्या है? परमेश्वर का वचन। ये बात यीशु मसीह को याद थी और वचन के द्वारा ही उसने शैतान का सामना किया। हर बार, हर, हर बात जो शैतान यीशु मसीह को बोलता है, उसका उत्तर यीशु मसीह कहां से निकाल के देता है? वचन में से देता है। मेरे प्रियो, हमारी पहली परीक्षा होगी फूड को लेकर, हमारी रोजी रोटी को लेकर हमारी परीक्षा होगी। काम करो, मेहनत करो, बल्कि मुझे तो बहुत ज्यादा खुंदक आती है ऐसे लोगों से जो काम नहीं करते। परमेश्वर को भी खुंदक आती है ऐसे लोगों से जो काम नहीं करते। वचन तो ये भी कहता है कि जो काम नहीं करता वो खाना भी ना खाए। लिखा है वचन के अंदर, जो, जो काम नहीं कर, करता वो खाना भी ना खाए। तो काम करना बहुत जरूरी है, लेकिन काम परमेश्वर के पहले नहीं आता। काम परमेश्वर के पहले नहीं आता है। इसलिए काम करो, बड़ी मेहनत से काम करो। और, और ये बात भी मैं यहां पे बताता चलूं आप सबको कि कुछ कुछ प्रोफेशंस या कुछ कुछ, अम, पेशे ऐसे होते हैं जिन पेशों में संडे को सुबह चर्च में या शाम को चर्च में पहुँच पाना संभव नहीं है। परमेश्वर इस बात को जानता है, वो आपके दिल की सच्चाई को देखता है। कौन-कौन से पेशे हैं मुझे बताओ, कौन-कौन से पेशे हैं जिनमें हम चर्च में चर्च के टाइम पर शायद नहीं पहुँच पाएँगे? कौन-कौन से पेशे हैं? कौन-कौन से? जो डॉक्टर्स, जो डॉक्टर के रूप में काम करते हैं, हो सकता है उनको किसी की सर्जरी करनी पड़े, किसी का ऑपरेशन करना पड़े सुबह 10 बजे जब चर्च लगता है, तो परमेश्वर क्या नफरत करेगा ऐसे लोगों से? जहाँ हमारा पेशा इस प्रकार का है, जहाँ पर हम अपने पेशे की वजह से अब चर्च में नहीं आ सकते हैं, परमेश्वर बहुत भला है। तो भी ये जरूरी है कि वो डॉक्टर जो हॉस्पिटल में जा रहा है संडे सुबह ऑपरेशन करने के लिए, तो क्या वो अपने आप को परमेश्वर के वचन से भरने के लिए क्या कोई और साधन का इस्तेमाल कर रहा है कि नहीं? अगर संडे को वो नहीं जा सकता, क्या वो बुधवार को, शनिवार को, किसी और दिन जहाँ मीटिंग होती है, प्रार्थना होती है, क्या वहाँ पे जाता है? संडे का जो वचन है जब रिकॉर्डिंग के द्वारा यूट्यूब पे डाला जाता है, क्या वो सुनता है? या क्या वो अपने शेड्यूल को, अपने ऑपरेशन करने का जो शेड्यूल बनाता है, जो टाइम टेबल बनाता है, क्या वो समझदारी से वो काम करता है कि नहीं? कि नहीं, शायद ये ऑप-, ये पेशेंट अगर मैं 12 बजे ऑपरेशन रखूँ तो, तो भी ये मरेगा नहीं, तो मैं चर्च होके आता हूँ, 12 बजे करूँगा। क्या इस तरह, इस तरीके से वो अपना दिमाग इस्तेमाल करके क्या सचमुच वो परमेश्वर को प्राथमिकता देता है कि नहीं? मेरे प्रियो, अगर आप चर्च आना छोड़ दोगे तो आप प्रभु से दूर हो जाओगे। अनगिनत मेरे पास अनुभव हैं पिछले 15 सालों में। अगर आप चर्च आने में ढीले पड़ जाओगे, अल्टीमेटली आप खुदा से दूर हो जाओगे। ये शैतान की चालें होती हैं। तो अपने आप को कलीसिया से जोड़ के रखना बहुत जरूरी है। अपने आप को संगति में रखना बहुत जरूरी है। हर बार आपको, कभी-कभी आपको संगति बोरिंग भी लगेगी, इट्स ऑल राइट, डिसिप्लिन में आ जाओ। संगति आपकी सुरक्षा है, संगति आपको बचा के रखती है। बहुत बार आप मरे हुए मन से चर्च में आते हो, लेकिन जीवन के साथ वापस जाते हो। अगर आओगे नहीं तो कैसे होगा? फीलिंग पे मत चलो। आज बड़ा खुश हूँ मैं, आज मैं जाऊँगा चर्च, शाबाश, लेकिन आज मैं खुश नहीं हूँ, मेरा मन नहीं है चर्च जाने का, पर मैं तो भी चर्च जाऊँगा। ये जरूरी है। तो एक तो डॉक्टर हो गया, जो नर्सेज हो गए, उनकी ड्यूटी लगती है। अगर वो बोल दे मैं नहीं जाऊँगी तो उनकी नौकरी चली जाएगी। परमेश्वर यहाँ पे समझता है। जो लोग ट्रेन चलाते हैं, जो लोग बसेस चलाते हैं, जो लोग हवाई जहाज चलाते हैं, ये लोग हर बार संडे को नहीं आ सकते। और परमेश्वर इस, अ, इस जस्टिस को करेगा, न्याय करेगा। परमेश्वर समझता है इस बात को। लेकिन आपकी बात करो, अगर आप भी एक, एक ऐसी पेशे में हो जहाँ पर संडे शाम को आपकी ड्यूटी लग जाती है, तो परमेश्वर आपसे नफरत नहीं करेगा। पर आप देखो, आप बताओ आपके जीवन में ऐसा कितनी बार होता है आप 6 बजे चर्च आ सकते हो पर आप आते नहीं हो। उसकी बात करो, और हम उसी की बात कर रहे हैं।
अगर आप प्राथमिकता नहीं देते हो परमेश्वर को और संगति को और कलीसिया को और अपने काम काज में इतने व्यस्त हो, एक दिन आपको समझ में आएगा कि आपके काम ने आपको धोखा दिया, आपके काम ने आपको पैसे कमा करके दिए, लेकिन आपका काम आपकी आत्मा को चोरी करके और शैतान की झोली में डाल के चला गया। और तब आपको पता चलेगा इस काम से मुझे कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ। प्रभु यीशु ने कहा क्या फायदा अगर तुम पूरे जगत को जीत लो, नौकरी छोड़ो, पैसा छोड़ो, अगर तुमने पूरे जगत को जीत लिया पर अपनी आत्मा को खो दिया तो तुम्हें क्या लाभ। इसलिए कलीसिया जाना जरूरी है और अपने कामकाज से बढ़कर परमेश्वर को रखना है और अपने कामकाज में भी परमेश्वर की महिमा के लिए जीना है। अगर आप जो जो नौकरियां करते हो, ऐसा नहीं है, और ऐसा भी मत कर देना अच्छा ये संडे है प्रभु का काम, अब मंडे है अब मैं अपना काम करूंगा, ऐसा नहीं। हम संडे को सत्संग में भी प्रभु के लिए आते हैं, लेकिन हम सोमवार, मंगलवार, बुधवार, वीरवार, शुक्रवार, शनिवार को जब ऑफिस जाते हैं वहां पर भी खुदा की महिमा के लिए जाते हैं। ऐसा नहीं है कि हाँ संडे को मेरे लिए काम बाद में आएगा, प्रभु पहले आएगा, लेकिन बाकी दिन तो भैया ऑफिस के दिन है तो काम ना मेरे लिए पहले आएगा, प्रभु बाद में आएगा। क्या ये ठीक होगा? ऐसा नहीं है। एवरीथिंग is God's, सब कुछ प्रभु के लिए है, सब कुछ प्रभु की महिमा के लिए है। पर जहां संगति की बात आती है वहां बहाने मत करो, वहां बहाने मत करो। परमेश्वर को प्राथमिकता दे दो। हालेलुया। परमेश्वर को नंबर वन जगह दे दो अपने जीवन में। संगति हमारे लिए बहुत बड़ी सुरक्षा है। चर्च हमारे लिए बहुत बड़ी सुरक्षा है। कामकाज के पीछे इतना पागल नहीं होना कि हम प्रभु को भूल जाएं। दूसरी परीक्षा, शैतान क्या करता है? यीशु मसीह को शिखर पे लेके जाता है, मंदिर के शिखर पे। चलो पढ़ते हैं। तब शैतान उसे पवित्र नगर में ले गया और मंदिर के शिखर पर खड़ा करके उसने उससे कहा, यदि तू खुदा का पुत्र है तो अपने आप को नीचे गिरा दे, क्योंकि वो तेरे विषय में अपने स्वर्गदूतों को आज्ञा देगा और वो तुझे हाथों हाथ उठा लेंगे, कहीं ऐसा ना हो कि तेरे पैरों में पत्थर लग जाए। शिखर, म-, अगर अगर मंदिर के शिखर पर, अ, मंदिर के शिखर पर शैतान यीशु मसीह को लेके जाता है और वहां से नीचे गिरने के लिए उसको बोलता है, और ताकि वहां से अगर यीशु मसीह गिरे और बच जाएगा तो बड़ा यीशु मसीह का नाम हो जाएगा। और यही हमारे जीवन की दूसरी परीक्षा है जो परमेश्वर के द्वारा हमारी परीक्षा ली जाएगी। और वो क्या है, आप, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। हमारी दूसरी परीक्षा नाम कमाने को लेकर है।
मुझे कुछ बनना है, मुझे नाम कमाना है, सब लोग मुझे जाने। और हम नाम कमाने की धुन में, नाम कमाने की धुन में कि लोग मुझे जाने, मैं प्रसिद्ध हो जाऊँ, मैं फेमस हो जाऊँ, मुझे नंबर वन बनना है। हम तो अभी तक तो बात कर रहे हैं खुदा को नंबर वन रखना है, पर यहाँ पे किसको नंबर वन बना, बनाने की कोशिश की जा रही है? खुद को। और नाम कमाने को लेकर के इतने, इतनी हमारी धुन में हम लगे हुए हैं। ये दूसरी परीक्षा है जिसमें मनुष्य गिर जाता है। और आपको पता है कि जो लोग बहुत पैसे वाले होते हैं ना, अब उनके पास, क्योंकि देखो पैसा संतुष्ट तो करेगा नहीं, अभी हम आएँगे उस पर वैसे, लेकिन पैसा जो है वो हमें संतुष्ट करेगा नहीं, क्योंकि जीरो की कोई वो नहीं है, लास्ट, कोई एक लास्ट जीरो नहीं होता कि इसके बाद तो जीरो लग नहीं सकता। जिसके पास इतना पैसा है तो उसे क्या लगता है, इतना चाहिए। जिसके पास इतना है उसे क्या लगता है, इतना चाहिए। पर एक टाइम आता है जब जिनको पैसा कमाना है, पैसा कमाकर भी संतुष्टि तो मिलेगी नहीं। आत्मा का चैन पैसों से नहीं आता, आत्मा का चैन पैसों से नहीं आता है। और इसलिए वो क्या करते हैं, एक टाइम आता है अब वो पैसा कमाना छोड़ देते हैं। फिर उनके लिए पता क्या होता है, यही होता है, नाम कमाना है। इनफैक्ट जो दुनिया के बहुत अमीर लोग हैं उनमें से बहुत से ऐसे हैं, समझदार मैं कहूँगा उनको, किसी, किसी सी, सीमा तक मैं उन्हें समझदार कहूँगा, क्योंकि वो ज़्यादा बड़े घरों में रहते नहीं हैं, ज़्यादा पैसा खर्चा भी नहीं करते, क्योंकि उनको पता है खाना तो वही खाना है, दिन में तीन बार वही रोटी खानी है। पर अब उनको एक और धुन लगी हुई है, क्योंकि खुदा को तो जाना नहीं है, तो क्या धुन है, पैसा ले लिया, स्वाद नहीं आया, तो अब क्या चाहिए, नाम चाहिए। अब मेरे को नंबर वन मैं होऊँगा, that's it. तो हम नाम कमाने के लिए बहुत बार इतने हम उस, उसकी धुन में इतने मगन हो जाते हैं कि हम परमेश्वर को, परमेश्वर के हमें परमेश्वर ने क्यों बनाया, हम उसके नाम को ऊँचा उठाएँ। मनुष्य का प्रथम कर्तव्य यही है ना, खुदा को जानना, परमेश्वर को जानना और परमेश्वर के नाम की महिमा के लिए इस दुनिया में जीना है। परमेश्वर जाना जाए, ही शुड बी नोन. परमेश्वर का गौरव, गरिमा, आदर, सम्मान इस दुनिया में परमेश्वर का होना चाहिए। जब यीशु मसीह यूहन्ना बपतिस्मा के सामने गया तो यीशु, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने क्या कहा प्रभु यीशु मसीह को कि हे प्रभु, मैं घटता जाऊँ और तू बढ़ता जाए, मैं घटता जाऊँ और तू बढ़ता जाए। तेरा नाम होना चाहिए प्रभु, मेरा नहीं। मैं तो सिर्फ तेरा संदेशवाहक हूँ, मैं तो सिर्फ तुझे इंट्रोड्यूस करने के लिए, सिर्फ तेरे बारे में इज़राइल को बताने के लिए आया हूँ प्रभु, but main, main person, main बंदा मैं नहीं हूँ, तू है मेन, तू जाना जाए। मैं तो तेरे पाँव के, तेरे जूते के जो फीते हैं उसे भी खोलने के लायक नहीं हूँ।
तो किसका नाम होना चाहिए? God should be all in all, he should be known. वो जाना जाए, परमेश्वर जाना जाए, उसका नाम जाति जाति तक पहुँच जाए। लेकिन मनुष्य, क्रिश्चियन लोग भी, मसीही लोग भी इस दुनिया में अपना नाम कमाने के लिए उस लाइन में चल पड़े हैं जहाँ परमेश्वर की महिमा की कोई चिंता नहीं है। और अगर आप इस परीक्षा में गिरे हुए हैं तो तौबा करने की जरूरत है, माफी मांगने की जरूरत है, और परमेश्वर को परमेश्वर का स्थान देना जरूरी है, और परमेश्वर की महिमा के लिए उसका दास, नौकर, सेवक, गुलाम बन के जीने की जरूरत है, ना कि अपना नाम कमाने के लिए जीने की जरूरत है। हमारी दूसरी परीक्षा, हम फेम या नाम कमाने की धुन में मगन हो सकते हैं। और तीसरा, उसके बारे में हम पढ़ते हैं, आठवां वचन देखिए, चार का आठ, सब मिलके एक साथ पढ़ेंगे। फिर शैतान उसे एक बहुत ऊँचे पर्वत पे ले गया और संसार के सारे राज्य और वैभव को दिखाकर उसने कहा, यदि तू गिरकर मुझे दंडवत करे तो मैं यह सब कुछ तुझे दे दूँगा। तब यीशु ने उससे कहा, हे शैतान दूर हट, क्योंकि लिखा है तू प्रभु अपने परमेश्वर को दंडवत कर और केवल उसी की सेवा कर। तब शैतान उसे छोड़ के चला गया और देखो स्वर्गदूत आकर उसकी सेवा टहल करने लगे। यहाँ पर शैतान ने यीशु मसीह को क्या ऑफर किया? सारा वैभव, दु-, दुनिया का सारा धन, गौरव, वैभव, एवरीथिंग, ग्लोरी, पैसा, जो पूरा तू दुनिया देख रहा है, ये सारी दुनिया मैं तुझे दे दूँगा। क्योंकि दुनिया किसके हाथ में है फिलहाल? पाप आने के बाद दुनिया किसके हाथ में है? शैतान के हाथ में है, क्योंकि शैतान अपने तरीके से दुन-, दुनिया को चला रहा है। तो शैतान ने कहा, मैं सारी दुनिया का गौरव तेरे को दे दूँगा, सारे देश, सारी जमीन, सब तेरा है, बस तू एक काम कर दे। शैतान, आप समझ पा रहे हो, दुनिया पाकर मनुष्य, इंसान दुनिया पाना चाहता है, लगता है कि दुनिया पाकर वो खुश, वो खुश हो जाएगा। शैतान के पास सारी दुनिया है, वो खुश नहीं है। शैतान किस चीज की खोज में है? क्या कहा उसने यीशु मसीह को? तू क्या कर, दंडवत कर। शैतान को क्या चाहिए? हमारा दंडवत चाहिए। हम अपना माथा टेक दे शैतान के आगे, उसको तो यही चाहिए। मनुष्य कितना मूर्ख है, अगर दुनिया पाकर खुशी मिलती तो शैतान देने को तैयार क्यों होता? शैतान भी खुश नहीं है दौलत, धन दौलत पाकर। शैतान स्वर्ग से आया है। शैतान ने परमेश्वर के सिर पे जो मुकुट रखा है उसकी एक किरण का दर्शन भी उसके लिए बहुत है, और वो दर्शन उसने देखा है। जब शैतान स्वर्ग में था, स्वर्गदूत था, जब उसने पाप नहीं किया था, तो वो परमेश्वर की ग्लोरी, परमेश्वर की महिमा, परमेश्वर का तेज, उसको वो सच्चा धन है करके उसका स्वाद उसने चखा है। उसको पता है कि धरती कुछ नहीं है, उसको पता है संसार कुछ नहीं है, उसको पता है कि दुनिया की धन दौलत कुछ नहीं है।
इसलिए वो आपको देने को तैयार है, एक चीज के बदले उसको दंडवत कर दो, ये चाहता है वो। और मनुष्य इतना, यही है, यही है अंधापन, यही है मूर्खता। शैतान के पास जो चीज है जिसकी वो भी चिंता नहीं करता, उसको आपका दंडवत चाहिए और वो एक्सचेंज करने को तैयार है। तुम मुझे दंडवत करो, मैं तुम्हें संसार की सब धन दौलत देने को तैयार हूं। आज दुनिया में बहुत हैं जो उस रास्ते पर चल रहे हैं। और ये हमारी त-, तीसरी परीक्षा है, और that is basically धन। ये तीन चीजें हैं जिसके पीछे इंसान मगन है, पागल है। पहली चीज क्या थी, हम वापस जाके देखेंगे। What was the first thing? पहली चीज क्या है? रोटी। दूसरी नाम, और तीसरा धन। रिचेस, वेल्थ, संपत्ति, जायदाद, पैसा, ये चाहिए। शैतान कहता है ले लो, मेरे को मजा भी नहीं आता इससे, मेरे को तुम लोगों से मजा आता है, तुम लोग मेरे सामने दंडवत हो जाओ, दे दूंगा मैं। आप देने को तैयार हैं? पैसे पर बहुत बार प्रचार भी किया है, सोनू पास्टर ने भी किया होगा, ज़्यादा नहीं बोलूँगा इसके ऊपर, लेकिन हम जानते हैं कि पैसा एक खोखली चीज़ है, पैसा एक खोखली चीज़ है। क्या हमें, क्या हमें पैसे कमाने चाहिए? बिल्कुल, क्योंकि पैसे से ही दुनिया चलती है, पैसे से ही हम इस दुनिया में रहेंगे। क्या परमेश्वर हमारी ज़रूरतों से बढ़कर भी क्या हमें पैसा दे सकता है? बिल्कुल, वो अपनी मर्जी से अपने समय पर वो मात्रा डिसाइड करता है कितनी, और वो हमें धन देता है ताकि हम उसका, उसका आनंद भी उठाएं और उसको सही उपयोग में भी लेके आएं और दूसरों के लिए भी उस पैसे को इस्तेमाल करें। परमेश्वर देता है धन, लेकिन जब मनुष्य धन के पीछे इतना भाग जाता है कि वो परमेश्वर को भूल जाता है, तो हम नष्ट, नष्ट होने के रास्ते पे चल पड़े हैं। लिखा है कितनों ने अपने विश्वास की नैया को डुबो दिया है पैसे के चक्कर में। कितने लोगों ने अपने विश्वास की नैया को डुबो दिया है किसके चक्कर में? धन के चक्कर में। पैसा बहुत अच्छा दास है, बट स्वामी बहुत बुरा है। तो अगर आपने पैसे को स्वामी बनाया है तो आप नष्ट हो ही चुके हैं। लेकिन अगर पैसा केवल आपके लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक यंत्र है, एक इस्तेमाल की जाने वाली केवल एक मात्र वस्तु है, और आप परमेश्वर की मर्जी के अनुसार पैसे को इस्तेमाल करते हैं तो आप सही हैं। पैसे को दास बनाइए, मालिक नहीं। पैसे को क्या बनाइए और क्या नहीं बनाइए? यही तीन परीक्षाएं हैं जिनमें मनुष्य गिर जाता है, और इन्हीं तीन बातों से हमें बचना है। और पवित्र आत्मा, परमेश्वर का पवित्र आत्मा जो आपके अंदर रहता है, वो इन तीन परीक्षाओं से बचने के लिए आपकी सहायता करेगा। लेकिन परमेश्वर, शैतान तो करता ही है काम, परमेश्वर भी इन चीजों के, इन चीजों में आपके दिल को जांचेगा। इस समय जांच रहा है, आज वो आपके दिल को जांच रहा है। आज इस वचन के प्रकाशन के द्वारा वो आपके दिलों का भेद खोल रहा है।
आज इस समय बैठे बैठे वो तैयार कर रहा है, परमेश्वर तय कर रहा है आपका आने वाला कल कैसा होगा। कुंजी आप ही के हाथ में है। आपका रिस्पॉन्स क्या है, आपका, आपका प्रति उत्तर क्या है, आज आप क्या करोगे इस वचन के सुनने के द्वारा जो आपने आज सुना है, उससे तय होगा आने वाला कल कैसा होगा और आपके बच्चों का भविष्य क्या होगा, आपके बच्चे कल किस रास्ते पर चलेंगे। वो आज जो मैंने प्रचार किया इसके उत्तर से फैसला हो जाएगा। फैसला आपको करना है। सत्य खुल गया है, सत्य खुल गया है, आपके सामने प्रस्तुत क-, क-, किया जा चुका है। You give a response, आप फैसला कीजिए आप क्या करेंगे। मेरे प्रियो, परमेश्वर भी हमारी परीक्षा लेता है, केवल शैतान नहीं। और परमेश्वर, शैतान आपकी परीक्षा लेता है आपको गिराने के लिए, मिटाने के लिए, नष्ट करने के लिए और खुदा के राज्य से और खुदा के पर्पस से, खुदा के इरादों से दूर करने के लिए शैतान आपकी परीक्षा लेता है। परमेश्वर भी आपकी परीक्षा लेता है, लेकिन केवल आपके दिल की सच्चाई को जानकर और आपको परमेश्वर अपने करीब लाने के लिए और आपको इस्तेमाल करने के लिए परमेश्वर भी आपकी परीक्षा लेता है। तीन चीजों में, रोटी, नाम और धन। आप बताइए और अपने मन में अपने आप को बताइए, खुदा बाप को बताइए, उसके सामने खड़े होकर आप खुदा बाप को बताइए कि आप किसके पीछे जा रहे हैं। आप रोटी के पीछे भाग रहे हैं परमेश्वर से ज़्यादा? आप नाम कमाने के पीछे भाग रहे हैं परमेश्वर से ज़्यादा? आप पैसा कमाने के लिए भाग रहे हैं परमेश्वर से ज़्यादा? और अगर ऐसा है तो पश्चाताप करने की आवश्यकता है।